तो हेलो फ्रेंड, ये है motorola का g85 जो रिसेंटली बीस हज़ार के नीचे लॉन्च हुआ था। तो अगर आपका बजट बीस हज़ार के नीचे है, ये फ़ोन आपकी पहली पसंद हो सकता है। चलिए सिंपल तरीके से समझते हैं। पहली बार इस चैनल पर आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगती है। बॉक्स कंटेंट देखो, इसके साथ आपको सब कुछ मिलता है, अलग से आपको कुछ बाय नहीं करना। तो ये काम मोटो वालों ने बहुत अच्छा किया है। इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। Eight one twenty eight G B का price जो है वो अठारह हज़ार के आसपास है एंड हाईएस्ट वेरिएंट जो बारह दो सौ छप्पन जी बी वाला है वो बीस हज़ार के आसपास आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको तीन कलर ऑप्शन मिलते हैं, एक cobalt blue and olive green, urban grey. वैसे बैक साइड आपको वीगन लेदर फिनिशिंग मिलती है। इसका वेट चेक करोगे तो 179 ग्राम पहुंच जाता है। साइड से देखते हो तो ना फ़ोन काफ़ी स्लिमिस्ट है, 7.59 की थिकनेस भी लेकर आता है। वाटर प्रोटेक्शन के लिए इसमें आपको I P fifty to की रेटिंग मिलती है एंड प्रीमियम टाइप डिज़ाइन के साथ बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिल रही है। तो अब डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। सामने से आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी मिलती है। 6.67 इंच की full H D plus P O L E D punch hole वाली कर्व एज डिस्प्ले मिलती है। आउटर में लेकर जाते हो तो ना 1600 नाइट्स पीक की ब्राइटनेस भी मिल रही है। फ़ोन की और ज़्यादा स्मूथनिंग के लिए इसमें आपको 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिलता है। तो डिस्प्ले क्वालिटी में भी मोटो ने बहुत अच्छा काम किया है। वैसे इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो काफ़ी अच्छा काम करता है एंड फेस लॉक भी स्क्रीन पर देखो, वो भी बढ़िया काम कर रहा है। अब परफॉर्मेंस भी चेक करो, इसमें आपको Snapdragon six S gen three processor मिलता है जो सिक्स एन एम टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वैसे इसका एंटूटू स्कोर ना 5 लाख से ऊपर चला जाता है। नॉर्मल टास्क एंड गेमिंग में आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो मोटो वालों ने इसकी परफॉर्मेंस पे भी पूरा ध्यान रखा है। तो अब कैमरा भी देख लेते हैं। इसमें आपको 50 एम पी का मेन कैमरा विद ओ एस के साथ मिलेगा और ये सोनी का L Y T eight hundred sensor है एंड एट एम पी का अल्ट्रा वाइड जो माइक्रो का भी काम करता है और डेप्थ सेंसर का भी। तो ये कुछ फ़ोटो हैं जो इसी फ़ोन से क्लिक की हुई हैं, काफ़ी अच्छी डिटेल मिल रही है फ़ोटो में। तो इस फ़ोन का कैमरा आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। वैसे सेल्फी कैमरा भी नेक्स्ट लेवल है, थर्टी टू एम पी का है। ये कुछ सेल्फी जो मैंने इसी फ़ोन से क्लिक की हुई हैं, बहुत अच्छी डिटेल मिल रही है। तो सेल्फी कैमरे में भी मोटो ने कोई कसर नहीं छोड़ी। साउंड क्वालिटी भी चेक करो, इसमें ड्यूल स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं एंड साथ में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी दिया गया है। हेडफोन जैक आपको इसमें नहीं मिलता, तो साउंड क्वालिटी के अंदर भी मोटो ने काफ़ी अच्छा काम किया है। तो अब सॉफ्टवेयर, इसमें आपको एंड्रॉयड 14 के साथ मोटो की न्यू हेलो यूआई मिलती है। वैसे 2 ईयर का ओएस अपडेट एंड 4 ईयर का सिक्योरिटी अपडेट भी मिल रहा है। तो अपडेट सपोर्ट मोटो वाले काफ़ी अच्छा दे रहे हैं। अब बैटरी देखो, इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल रही है, साथ में 33 वोल्ट का चार्जर भी मिलता है। तो बैटरी लाइफ भी अच्छी है। नेटवर्क के अंदर आपको तेरह फाइव जी बैंड मिलते हैं एंड कॉल क्वालिटी के लिए दो माइक भी मिल रहे हैं। इसमें आप दो सिम या एक सिम एक एस डी कार्ड भी लगा सकते हो। तो ये थी moto g85 की Unboxing जो मैंने आपको सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश की। अगर आपका कोई डाउट रह गया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तब तक आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Good bye.